हलो फ्रेंट्स वेल्कम बाक टो माई चैनल अन्वेशास क्रियेटिविटी कैसे आप सब लोग उमीद है आप सभी ठीक होंगे और मैं देखी लिया होगा यह एक रिक्वेस्टेड वीडियो है आप में से काफी सारे लोगों थे मुझे रिक्वेस्ट किया था कि मैं बर्ड हा उसका डियाई वाई लेकिन उसको शुरू करो आपको रिमाइंडर याद है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए है या मेरा भी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजे विद बेल बटन और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूले और श किया है एक साइड से तो ये बंध है आप देख सकते हैं अच्छली ये मेरी बेटी ने पेंट कर दिया था इसके ऊपर तो आप सिंपल भी ले सकते हैं जरूरी निया कि पेंट ही करना है और ऊपर से मैंने एक सरकल कट कर लिया है इसके ऊपर आप देख सकते हैं एक तरफ से बंख है और एक तरफ से मैंने सर्कल कर लिया और का면 सर्कल कट करने के बाद की होते हैं मैंने कि स आप इस देखके से ख़र आकली सस्टने के डाई सेते हैं मैंने तुरानी त сделड्ड़ कर लिया है है और इस Eh इसको मुझे शैलो टेप की हम से स्टिक करना है, लेकिन स्टिक किस तरीके से करना है कि यह बिल्कुल एक्जक्ट ठीक लगे। यह मैं ले रही हुँ थोड़ी से पुराने नियूस पेपर, और पुराने नियूस पेपर को मैंने थोड़ा फाल लेती हूँ मैं, और इसको इस तरीके से करके यहाँ पर बीच में रखूंगी और इसको पूरा सेलो टेप की हेल्प से यहाँ पर इस स्टिक करनी से पहले यह जो मुء है इसका जो ओपन करने वाला जो यह बनष्ट गूर्ट चैफिस को भी सेलो टेप से आप स्टिक कर लेंगे और एक चीज़ में बताना चारी थी कि अगर आप सेलो टेप की हल्प से ना कर सके तो आप हाट ग्लू गन से करेंगे तो वो ज्यादा बहतर तरीके से होगा तो यहां पर इस तरीके से लंबाई में आपको न्यूस पेपर रखना है और उसके ऊपर से तो अभी हमें क्या करना है यहां पर ग्लू लगाना है अगर आप चाहे तो सुपर ग्लू भी लगा सकते हैं बस हमें में इस तरीके से इसको स्टिक करना है वो हो जाने के बात में मैंने क्या किया है थोड़ा सा न्यूस पेपर लेकर के और थोड़ा सा मैंने नोटबुक के पेजिज लेकर के फाड़े हैं और मैंने पानी में थोड़ी देर के लिए इनको बॉइल कर रही हूं और अच्छे से बॉइल करना है जिसे कि ये पूरा अच्छे से गल जाए क्योंकि मेरे पास मैंने नोटबुक लिए है आप हो सके तो टिशू पेपर लें या फिर लें इसको अच्छे से बॉइल करके बिलकुल लुबडी जैसा बना लेना है क्योंकि 5 मिनिट तक अगर हम बॉइल करेंगे उसके बाद ही पेपर सॉफ्ट होगा तो पाँच मिनिट तक बॉइल होने के बाद में मैं इसको इस ट्रेणर में छान लोंगी और उपर से मैं पानी ड आप देखेंगे कि जो न्यूस पेपर की रदी थी वो तो अच्छे से लुक दी हो गी है और ये नोट्बुक की पेपर वाली जो है वो थोड़ी हाड होती है तो इसलिए ये नहीं हुई है तो कोशिश करें आप सिर्फ न्यूस पेपर की ही ले मेरे पास न्यूस पेपर था तो इसलिए मैंने ये लिया है तो स्ट्रेंड करने के बाद में मैं इसमें मिला रही हूं ग्लू और ग्लू लगबग ये कितना है ग्लू आप लगबग ये 50 ml की पूरी बॉटल डाल दें और मेरे पास मैं इसमें थोड़ा डाल चुकी हूं ये वाइट पी वीए ग्लू है जो आपको यूस करना है इसमेंगर और आपने पेपर देख लिया है कि कितना हम ले रहे हैं घुन ग्लू डालने के बाद में इस घुलू को अच्छे से इसमें मिक्स कर लूंगी और यह थोड़ा लिक्वीडी हो जाएगा क्योंकि थोड़ा सा मैंने पानी भी डाला था ग्लू की शीशी में और फिर उसके बाद में उसमें ग्लू कर दिया था और इसका एक डो त्यार कर लेंगे अच्छे से मिक्स करके और यह दिखें यह एक टाइट डो सा मैंने त्यार कर लिया है और यह बन जाने के बाद में यह जो मेरा बर्ड हाउस था कियो कीली है तो अप इसकी जगाओ कुले भी यूस कर सकते हैं और या फिर आप उड़प का भी यूस कर सकते तो मैं इस साइड से लगाना शुरू कर रही हूं, उपर हम नहीं लगाएंगे, पहले हम साइड में लगाएंगे, और साइड से सब तरफ से इसको कवर कर देना है, इस तरीके से, यहां पर हम चारो तरफ लगा देंगे, और नीचे नहीं लगाएंगे, क्योंकि नीचे का तो लगाना जरूरी नहीं है इस तरीके से फिनिशिंग के साथ में हमें लगाना है इस तरीके से पानी का हाथ लगाते हुए आप इस तरीके से पानी का हाथ लगाते हुए इसको स्मूध कर ले और यह देखिए यह पूरा अंदर के साइड में इस तरीके से हो जाएगा और इसको हमें पूरा कम्प्लीट करना है और यह देखिए यहां पर मैंने सब तरफ लगा दिया है हमने अपना पेपर क्ले जो था आप देखिए कि मैंने यह साइड में भी लगाया है अच्छे से फ्रंट में भी लगाया है और यहां पर भी लगाया है और इधर भी लगाया है क्योंकि नीचे के साइड में हम सिंपल पेंट भी कर सकते हैं तो और जहां पर भी आपको फिनिशिंग की जरूरत कम लगे तो वहां पर आप थोड़ा सा पानी का हाथ ले करके इस तरीके से स्मूथ फिनिशिंग दे सकते हैं और अब मैं इसको तब तक सूखने के लिए छोड़ूगी जब तक यह अच्छे से सूख नहीं जाता बिल्कुल अच्छे से ड्राइ नहीं हो जाता जब यह अच्छे से सूख जाएगा बिल्कुल हार्ड हो जाएगा उसके बाद में हम आगे का काम करेंगे इसके उपर मुझ अगर आपको इसको हैंग चाहिए, तो एक Dhıyorum रहा हैो कर दो पादसे से जाओंके वखें, सनस्केक वो में रहा है तो अघोड कर दो अबरशी हुआ है though, आपको इसके और भाण्या हरा है इसको है श्यक्त पर जेुदने के सब्रेत लगाने से पहले क्ले लगाने से पहले करना था तो इसके अंदर से मैं डाल करके निडल को और फिर उपर को निकालना है और ये देखें ये मैंने निडल लिकाल ली है और ये थ्रेड इसके अंदर आ गया है और अब ये हैंक करने के लिए हो गया है और मैं इसको लगबग रा इसको अच्छे से सोखने के बाद में आप देखें, यह अच्छे से सूख चुका है, अभी यहां से नहीं सुखा है क्योंकि यहां पर दो-तीन दिन से बारिश हो रही है लेकिन आप तब ही इसके आगे का を प्रोसस्ट करें, जब यह अच्छे से ड्राय हो जाएया मेरा एक तरफ से bird house dry हो गया है अच्छे से और एक तरफ से अभी गीला है क्योंकि इसको सूखने में पूरे दो दिन लगे हैं और जब जब सूख जाएगा उसके बाद में ये silver foil paper मैंने लिया है इसको normal PVA glue की help से मैंने यहाँ पर stick कर दिया है आप चाहें तो इस पर silver foil paper की जगा जो kitchen napkin होता है उसको भी glue की help से stick कर सकते हैं लेकिन ये थोड़ा durable रहेगा तो मैं चाहूँगी कि आप जब भी भी करें तो इस पर silver foil paper भी ये करने के बाद में मैं ले रही हूँ ये teal blue color का acrylic color और इसको मैं एक ट्रे में डाल लूँगी और इसके बाद में मैं ले रही हूँगी एक ये sponge और sponge की help से मैं यहाँ पर paint करूँगी बस एक corner dip करना है पूरा नहीं dip करना है और इसकी help से हम यहाँ पर paint करेंगे इस तरीके से डाब डाब करते हुए करेंगे पेंट जल्दी भी होगा और अच्छे से भी होगा आप अपना मन पसंद कोई भी कलर कर सकते हैं मैंने स्काइब्लू कलर किया है इसके उपर मैंने कर दिया है स्काइ ब्लू कलर और उपर इसकी छट के उपर मैं कर रही हूँ और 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 इंज कलर करने के लिए आपको एक टिप देती हूँ इसको जरूर फॉलो कीजेगा क्योंकि अगर कई बारी ऐसा होता है कि यहां पर हम कलर कर रहे हैं कोई भी कलर अगर आप कर रहे हैं तो उसमें क्या होता है कि कई बारी आपका कलर अच्छे से नहीं हो पाए तो उसके लिए क्योंकि कई बारी चमकता है तो उसके लिए एक टिप है हलका सा यहां पर गलू लगाया इस तरीके से रूफ के उपर और उसके बाद में आप कलर कीजेगा इससे क्या होगा कि जो कलर है वो थोड़ा ठहरा रहेगा और पैचेस नहीं पड़ेंगे इसके और कलर आसानी से होगा कम्प्लीट होने के बाद में मेरा बर्ड हाउस कुछ इस तरीके से दिख रहा है आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पर ब्राउन कलर का यूज किया है यह और यहाँ पर मैंने में डूर में मैंने यलो कलर का यूज किया है और green color से मैंने थोड़ी सी घांस या design बोल सकते हैं वो बना दिया है जिससे ये देखने में थोड़ा सुन्दर लग रहा है और ये जो wall है इसकी छट जो है छट के उपर मैंने orange color के उपर black color कर दिया है जिससे कि ये देखने में और ज़्यादा खुबसूरत लग रहा है और य इसको बेल बोल सकते हैं घांस बोल सकते हैं वो बनाई वी है और एक चोट इस डिजाइन बनाया वाए जिससे कि देखने में ये अच्छा लगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये hand करने के लिए मैंने thread लगाया है आप अपनी हिसाब से लगा सकते हैं जितना लंबा आपको थ्रेट चाहिए और एक साइड मैंने इसका प्लेन रखा है आप चाहें तो इधर भी आप कोई विंडो वगरा ड्रो कर सकते हैं कलर की हेल्प से मैंने यहाँ पर ब्लू कलर और और स्काई ब्लू रेड ग्रीन काफी कलर फुल बनाया है जिससे कि यह देखने में थोड अगर अच्छा लगा है तो इसके बड़ा सा लाइक दीजेगा और इसको शेयर जरूर कीजेगा और मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में हां लेकिन उससे पहले एक चीज़ और बताना चाहती हूँ कि इसके अंदर अगर आप बैटरी ऑपरेटेड लाइट रख तब ही बहुत जादा खुबसूरत बनेगा इनेक्सपेंसिव है और देखने में उतना ही खुबसूरत लग रहा है मुझे तो यह बहुत पसंद है आप मुझे बताएगा कि आपको कैसा लगा है चलिए मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए हुआ है